Hello, welcome back to MasterToyaj channel. दोस्तों, अगर आप KVS PRT exam की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज के अपने इस वीडियो में हम रिमझिम पाठ और उसके लेखक यानी एनसीईआरटी के जो क्लास वन टू फाइव एनसीईआरटी के, के बुक हैं उसके हम लेखक और वो जो कविता है या कहानी है इसके बारे में हम बात करने वाले हैं, क्योंकि इससे KVS के एग्जाम में डेली छः से सात क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो दोस्तों, हम क्लास फर्स्ट के कविता, कहानी और लेखक के बारे में देखेंगे। आइए देखते हैं रिमझिम क्लास फर्स्ट में क्या क्या है। झूला, देखिए ये कविता है। आम की कहानी एक चित्रकथा है। आम की टोकरी एक कविता है जिसके लेखक हैं रामकृष्ण शर्मा खद्दर। पत्ते ही पत्ते एक कहानी है जिसके लेखक हैं वर्षा सहस्त्रबुद्धे। पकौड़ी एक कविता है जिसके लेखक हैं सर्वे सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। और छुक छुक गाड़ी एक कविता है जिसके लेखक हैं सुधीर जी। अगला है रसोई घर। रसोई घर एक कविता है जिसके लेखक हैं मधु पंत। चूहों म्याऊं सो रही है एक कविता है जिसके लेखक है धर्मपाल शास्त्री। नेक्स्ट है बंदर और गिलहरी एक कहानी है जिसमें लेखक इसका नहीं दिया गया है, एनसीईआरटी में मेंशन नहीं किया गया है। नेक्स्ट है पगड़ी एक कविता है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। नेक्स्ट है पतंग एक कविता है जिसके लेखक हैं सोहनलाल द्विवेदी। नेक्स्ट है गेंद बल्ला, इसके ये एक कहानी है। नेक्स्ट है कि बंदर गया खेत में भाग, यह एक कविता है जिसके लेखक हैं सत्यप्रकाश कुलश्रेष्ठ। नेक्स्ट है एक बुढ़िया, यह एक कविता है जिसके लेखक हैं निरंकार देव सेवक। नेक्स्ट है मैं भी, तो यह एक कहानी है यानी स्टोरी है। लालू और पीलू, यह एक स्टोरी है। चकई के चकदुम एक कविता है जिसके लेखक हैं रमेश तैलंग। चार चने एक कविता है जिसके लेखक हैं निरंकार देव सेवक। नेक्स्ट है छोटी का कमाल, यह एक कविता है जिसके लेखक हैं सफदर हाशमी। नेक्स्ट है भगदड़, इस यह एक कविता है, इसके लेखक हैं पदुम लाल पुन्ना लाल बख्शी। नेक्स्ट है हलीम चला चांद पर, तो यह एक क्या है स्टोरी है, इसका लेखक मेंशन नहीं किया गया एनसीईआरटी में। नेक्स्ट है हाथी चल्लम चल्लम, यह एक कविता है जिसके लेखक हैं श्री प्रसाद। नेक्स्ट है सात पूंछ का चूहा, यह एक कहानी है। आगे देखते हैं क्लास सेकंड में क्या पूछा गया है। क्लास सेकंड में ये चैप्टर दिए गए हैं। देखिए पहला है ऊँट चला, ऊँट चला यह एक कविता है जिसके लेखक हैं प्रयाग शुक्ल। नेक्स्ट है भालू ने खेली फुटबॉल, यह एक स्टोरी है। म्याऊं म्याऊं एक कविता है जिसके लेखक है धर्मपाल शास्त्री। नेक्स्ट है अधिक बलवान कौन, तो यह एक क्या है स्टोरी है। दोस्त की मदद, यह एक कहानी है। बहुत हुआ, यह एक कविता है जिसके लेखक है हरीश निगम। मेरी किताब, यह एक कहानी है। तितली और कली, यह एक कविता है जिसके लेखक है शोभा देवी मिश्र। बुलबुल, इसमें देखिए बताया नहीं गया, ना ही कविता है, ना इसमें कहानी है, ना ही इसमें लेखक मेंशन किया गया है एनसीईआरटी में। मीठी सारंगी, यह एक कहानी है। टेसू राजा बीच बाजार, यह एक कविता है जिसके लेखक है निरंकार देव सेवक। बस के नीचे बाघ, यह एक कहानी है, लेखक मेंशन नहीं किया गया है इसमें।
नेक्स्ट है सूरज जल्दी आना जी, यह एक कविता है जिसके लेखक है रमेश तैलंग। नेक्स्ट है नटखट चूहा, यह एक कहानी है। एकाकी दोस्त, यह एक कहानी है। अब देखते हैं क्लास थर्ड में क्या है। क्लास थर्ड, थर्ड में चैप्टर है कुक्कू, यह एक कविता है। सेखीबाज मक्खी, यह एक कहानी है। चांद वाली अम्मा, यह एक कहानी है। मन करता है, यह एक कविता है। बहादुर बित्ते, यह एक कहानी है। हमसे सब कहते, यह एक कविता है। टिपटिपवा, यह एक कहानी है। देखिए चौबीस जनवरी के मॉर्निंग में पूछा गया था टिपटिपवा क्या है ये। बंदर बाट, यह एक नाटक कहानी है। कब आऊं, यह एक कहानी है। क्योंजी मल और कसैलिया, यह एक कहानी है। मीरा बहन बाग, यह एक कहानी है। नेक्स्ट है मुझे सांप ने काटा, तो यह एक कहानी है। मिर्च का मजा या काबुली वाला, यह एक कविता है। सबसे अच्छा पेड़, यह एक कहानी है। नेक्स्ट देखते हैं आप क्लास फोर्थ में कौन कौन से चैप्टर हैं और उसके लेखक। मन के भोले भाले बादल, इसके लेखक है कल्पनाथ सिंह। पापा जब बच्चे थे, तो इसके लेखक हैं अलेक्सांद्र रस्किन। नाव बनाओ नाव बनाओ, इसके लेखक है हरिकृष्ण दास गुप्त। दान का हिसाब, यह एक कहानी है जिसके लेखक हैं सुकुमार राय। कौन, यह चैप्टर है, ये मतलब ये चैप्टर दिया गया, इसके लेखक हैं सोहनलाल द्विवेदी। स्वतंत्रता की ओर यह एक कहानी है जिसके लेखक है सुभद्रा सेन गुप्ता। थप्प रोटी थप्प दाल, यह एक कहानी है जिसके लेखक है रेखा जैन। पढ़क्कू की सूझ, रामधारी सिंह दिनकर इसके लेखक हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्लास फिफ्थ में। क्लास फिफ्थ में राख की रस्सी, यह एक चैप्टर है जिस जो कि एक लोक कथा है, तिब्बत से संबंधित है यह लोक कथा। फसलों का त्योहार, इसके यह एक लेख है। खिलौने वाला, खिलौने वाला एक कविता है जिसके लेखक है सुभद्रा कुमार चौहान, जिसमें लेखक मेंशन नहीं किया गया है एनसीईआरटी में, उसको मैंने नहीं लिखा है। नन्हा फनकार, यह एक कहानी है यानी स्टोरी है। जहाँ चाह वहाँ राह, यह एक लेख है। लड़की इला पर आधारित है। इसमें देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया था, कसीदाकारी शब्द किस चैप्टर से संबंधित है, ये पूछा गया था कि किस चैप्टर से संबंधित है, इसका राइट आंसर होगा जहाँ चाह वहाँ राह। ये KVS के एग्जाम में पूछा गया था। डाकिए की कहानी, यह एक भेंट वार्ता है। कुंवर की जुबानी। वे दिन भी क्या थे, यह एक विज्ञान कथा है। एक माँ की बेबसी, यह एक कविता है। यह भी देखिए चौबीस फरवरी को यह मॉर्निंग में पूछा गया था। इसके लेखक है कुंवर नारायण। एक दिन की बादशाहत, यह एक कहानी है। चावल की रोटियां, यह एक नाटक है। गुरु और चेला, यह एक कविता है जिसके लेखक हैं सोहनलाल द्विवेदी। स्वामी की दादी, यह एक कहानी है।
नेक्स्ट है बाघ आया उस रात, यह एक कविता है जिसके लेखक हैं नागार्जुन। विसन की दिलेरी, यह इसके लेखक हैं प्रतिभानाथ, इसमें ये मेंशन नहीं किया गया है कविता या कहानी। पानी रे पानी, यह एक लेख है। छोटी सी हमारी नदी, रविंद्रनाथ ठाकुर। चुनौती हिमालय की, यह एक यात्रा वर्णन है। तो दोस्तों तो दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।